नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो देखने वाला हूं वो वीडियो है real entertainment tv का और इसका टाइटल है why is India growing so fast, why is India so famous. तो भाई क्यों इंडिया इतनी तेजी से बढ़ रहा है और इंडिया इतना मशहूर क्यों है? तो भारत के लोगों पर पाकिस्तान के लोगों की राय भारत के ऊपर। तो चलिए देखते हैं भाई।
क्या मेरा आज का टॉपिक बल्कि आज का क्वेश्चन ये है कि why India is growing too fast?
अ, मेरे ख्याल से यूथ की वजह से।
यूथ क्या मतलब पाकिस्तान में यूथ नहीं, दूसरी कंट्रीज में यूथ नहीं?
मतलब और लेकिन जिस हिसाब से उनके पास बंच ऑफ यूथ है ना, मतलब ज़्यादा अमाउंट ऑफ यूथ, उसके बाद आबादी, अगर आप मतलब एक किसी भी चीज़ में जब तरक्की करता है ना, वो अपने माशरे की वजह से तरक्की करता है, उन उनके पास ज़्यादा अमाउंट ऑफ मार्केट है, मतलब मतलब पॉपुलेशन इज़ आजकल पॉपुलेशन नहीं होती, आजकल पॉपुलेशन को एज ए ना मार्केट के हिसाब से ना लिया जाता है, ठीक है।
आबादी ज़्यादा है क्या? ठीक है,
अब एज ए इन्वेस्टर अगर मैं जाऊंगा तो मैं दस बंदों के पास इन जाके इन्वेस्ट नहीं करूँगा, मैं बीस बंदों के पास जाके इन्वेस्ट करूँगा।
ज़बरदस्त। मतलब
ये बार बार जो पॉपुलेशन की आप लोग बात कहते हो, अमेरिका की पॉपुलेशन कितनी है? आपसे दस करोड़ ज्यादा होगी। जापान की पॉपुलेशन कितनी है? कोरिया की पॉपुलेशन कितनी है? ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन कितनी है? आप बताइए, अगर पॉपुलेशन और मार्केट इतना होता किसी के डेवलप होने में, तो भाई ये सारे देश डेवलप कैसे कर गए? तो ये लॉजिक देना बंद कर दीजिए कि पॉपुलेशन है, मार्केट है और ये है और वो है। कैसे भाई? फिर तो जापान को होना ही नहीं चाहिए था, कोरिया को होना ही नहीं चाहिए था डेवलप, फिर तो ताइवान को भी नहीं होना चाहिए था डेवलप। आप समझ रहे हैं? ताइवान से भी गए गुजरे हो आप। <laughs> इसलिए कहता हूं भाइयों, थोड़ा दिमाग खोलो।
पॉपुलेशन इस हवाले से आप कहना चाह रहे हैं कि पॉपुलेशन अगर ज़्यादा तो मार्केट भी ज़्यादा बड़ी होगी,
मार्केट भी ज़्यादा बड़ी होगी, उसमें इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा आएगी और तरक्की भी ज़्यादा होगी।
तरक्की भी ज़्यादा होगी। आपका नाम?
फ़िज़ा अकबर।
फ़िज़ा अकबर। क्या करती हैं आप?
अ, मैं इस डिपार्टमेंट में पढ़ने आती हूँ।
पढ़ने आती हूँ लेकिन पढ़ती नहीं हूँ।
जी एग्जैक्टली <laughs> ऐसा ही है।
अच्छा अच्छा, मेरा आज का टॉपिक और आज का क्वेश्चन ये है, why India is growing too fast?
क्योंकि वहाँ की लड़कियाँ बहुत प्यारी हैं। <laughs>
अच्छा, वैसे आपको लड़कों के बारे में कहना चाहिए था, आपने लड़कियों का कह दिया।
क्योंकि लड़के प्यारे नहीं होते।
इंडिया के ना पाकिस्तान के?
जी बिल्कुल।
इधर देखें तो सही आप ज़रा।
अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह झूठ ना बुलवाए।
अच्छा नहीं, अगर सीरियस आपसे पूछा जाए why India is growing too fast?
क्योंकि वहाँ के जो लोग हैं वो एक दूसरे को सपोर्ट अच्छा करते हैं। यहाँ पे अगर कोई भी मतलब आगे जा रहा हो तो उसको ना हम्म ऐसे ही है।
Leg pulling की जाती है। ठीक है। आपका नाम?
अमीर अब्दुल्ला।
अमीर अब्दुल्ला। क्या करते हैं?
मैं एमएससी कर रहा हूँ।
एमएससी कर रहे हैं, ज़बरदस्त। मेरा आज का क्वेश्चन ये है कि why India is growing too fast?
Because एक तो सबसे बड़ी बात है कि पॉलिटिकली अगर लिहाज से देखा जाए तो इंडिया बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है। आप एक एग्जांपल ये देख लें, अगर बांग्लादेश को देख लें तालीमी तनासब के लिहाज से, तो बांग्लादेश तालीमी तनासब के लिहाज से पाकिस्तान से बहुत आगे है। हालांकि आप देख सकते हैं कि बांग्लादेश एक छोटा सा मतलब कि आप कह लें कि कंट्री है, एक मतलब कि in sense of Pakistan का एक पार्ट है, आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान का एक पार्ट है, लेकिन उसको अभी आप तालीमी तनासब के लिहाज से देखें तो वो हमसे बहुत आगे है।
छोटा सा country in sense of population, in sense of जी बिल्कुल ठीक है।
तो रीज़न यही है।
पाकिस्तान का पार्ट तो बांग्लादेश नहीं है। सुन लो भाई बांग्लादेश के लोगों, पाकिस्तानी कह रहे हैं कि भाई बांग्लादेश अभी भी पाकिस्तान का पार्ट है। खैर <laughs> पचास साल हो गए हैं, आप उस बात से बाहर निकल आइए, पार्ट नहीं है। और दूसरा कि बांग्लादेश के लोगों ने जिस तरह काम किया है ना, खैर आपको तो शर्म आएगी नहीं, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए कि आपसे अलग होकर, आपसे कम टाइम में, आपको पचहत्तर साल हो गए अलग हुए हमसे, आपसे अलग हुए उसको पचास साल हुए, और पचास साल में वो आपसे बेहतर मुल्क बन गया है, एजुकेशन के लिहाज से, काम के लिहाज से, इंडस्ट्रीज के लिहाज से। बाकी आप देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद भी अगर आप लोग कुछ सीख नहीं रहे हैं, अपनी जिद पे अड़े हुए हैं, तो ये आपकी गलती है बॉस।
उनका जो पॉलिटिकली है, लोग बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, लेकिन इन स्ट्रक्चर अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा आप तरक्की नहीं दे सकते, क्योंकि पाकिस्तान एक वाहिद ऐसा मुल्क है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पार्टीज़ हैं, पॉलिटिकल पार्टी सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में।
लेकिन बदकिस्मती से कोई भी पार्टी, कोई भी वज़ीर आज़म अपना टाइम फिर भी पूरा नहीं कर पाता।
मसला मसला यही है कि टाइम भी पीरियड पूरा नहीं करता और सब मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे मैं पॉलिटिक्स को पसंद नहीं करता, क्योंकि रीज़न यही है कि हर कोई जो भी आता है वो अपने मफादात के लिए ही आता है।
पाकिस्तान में, ठीक है।
हाँ जी, पाकिस्तान
एक लाइन सिर्फ इंडियंस के लिए कि why India is growing too fast, answer करना एक लाइन में।
में because they are very sincere with their country.
Okay, thank you.
Welcome.
आपका नाम?
उमर खिताब।
उमर खिताब। कहाँ से बिलोंग करते हैं?
मैं के पी के से।
के पी के से। अच्छा, मेरा आज का टॉपिक और आज का क्वेश्चन ये है, एक लाइन में मैं क्वेश्चन करूंगा, एक ही लाइन में आपने आंसर करना है। Why India is growing too fast?
एक ही लाइन में आंसर देना बहुत मुश्किल है, लेकिन इंडिया जो है ना हमारे से आईटी सेक्टर जो है ना उसका बहुत अच्छा है हमसे, और दूसरा एजुकेशन के लिहाज से भी देख तो पॉलिटिशियन के लिहाज से भी देख ले, तो इन तीन चीज़ों में हमसे बेहतर है।
आपसे हमारे से बेहतर है, इसलिए ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रहा है।
हम्म, हाँ हाँ।
ठीक है, आपका नाम?
आयशा।
आयशा। आयशा, कोरोना जा चुका है?
हाँ जी।
<laughs> अच्छा, मेरा आज का टॉपिक और आज का क्वेश्चन ये है कि why India is growing too fast, एक लाइन में आपने आंसर करना है।
इंडिया इसलिए ग्रोइंग फास्ट करे बिकॉज़ इंडिया की जो आवाम है ना वो पॉलिटिशियन का अ, उनको सपोर्ट बहुत कर रही है। उनको वर्किंग के हवाले से मैंने उनको काफ़ी सपोर्ट कर रही है। ये जैसे कि पाकिस्तानी अवाम है, ये तो सपोर्ट कर रही है पॉलिटिशियन, बट ये वर्किंग के हवाले से नहीं इतना कर रही।
ठीक है,
जैसे आईटी सेक्टर है, वहाँ पर भी इंडिया जो है वो बहुत ज़्यादा आवाम जो है उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है, इस वजह से।
सपोर्ट कर रही है। क्या नाम है आपका?
अली रज़ा मेरा नाम।
अली रज़ा, क्या करते हैं?
मैं काम करता हूँ इधर उबर वगैरह का।
उबर वगैरह, आप उबर राइड करते हैं। अच्छा, मेरा आज का टॉपिक ये है और क्वेश्चन ये है कि why India is growing too fast, India इतनी तेज़ी से तरक्की क्यों कर रहा है?
इंडिया तो एक बहुत बड़ा मुल्क है, तो वहाँ पे बिजनेसमैन बहुत ज़्यादा हैं, इस वजह से वो लोग बहुत जल्दी से तरक्की करते हैं और आपस में उनका बहुत कॉम्प्लिकेट वो काम करते हैं एक दूसरे से इकट्ठे होके, इस वजह से वो ज़्यादा तरक्की कर जाते हैं।
मिलजुल के।
और हमारे पाकिस्तान में एक दूसरे को समझ ले के काट लेते हैं पहले, एक दूसरे को फिर इस वजह से वो तरक्की नहीं कर पाते हमारे पाकिस्तान।
ठीक है, यानी इंडियंस एक दूसरे के साथ सिंसियर हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं आगे बढ़ने में, जबकि पाकिस्तानी एक दूसरे की टांगे खींचते हैं।
जी बिल्कुल इसी तरह ही है क्योंकि।
क्या नाम है आपका?
रुमान राना।
रुमान राना। क्या करते हैं?
मैं पढ़ता हूँ।
पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं?
Sociology first semester.
अच्छा, मुझे लगा शायद न्यूज़पेपर पढ़ते हैं।
हाँ जी, न्यूज़पेपर भी पढ़ते हैं।
अच्छा, ज़बरदस्त, पढ़ना भी चाहिए, ये हमारे पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम न्यूज़पेपर पढ़ें ताकि हमें पता चले दुनिया में हो क्या रहा है। आज का मेरा क्वेश्चन ये है कि why India is growing too fast?
क्योंकि वहाँ पे डेमोक्रेसी स्ट्रॉन्ग है और उनकी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो हमसे ज़्यादा अच्छी हैं।
बंदे की उम्र कम है लेकिन इसने पहला जवाब बहुत अच्छा दिया है कि डेमोक्रेसी स्ट्रांग है। ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ पार्टियां नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ विरोध प्रदर्शन नहीं होते या पार्टियां एक दूसरे की टांग नहीं खींचती या लोग एक दूसरे की टांग नहीं खींचते, यहाँ भी खींचते हैं। लेकिन जब देश की बात आती है ना, तब मैक्सिमम लोग एक हो जाते हैं, चाहे किसी भी धर्म के हो, किसी भी जाति के हो, किस कहीं के भी रहने वाले हो, इस पूरे देश में कहीं के भी रहने वाले हो, जहां देश की बात आती है वहां पे फिर पूरा देश एक है। हाँ, कुछ परसेंट हैं जो उसमें भी कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं, लेकिन खैर नेग्लेक्ट करना है उनको, क्योंकि मैक्सिमम जहां पे हैं वही बात आ, मानी जाएगी, वही बात सही जाएगी। दूसरी बात यह है कि इंडिया की जो ग्रोथ है वो एकाएक इतनी तेज नहीं हो गई है। इंडिया की ग्रोथ के पीछे हमारे लीडर्स का विजन रहा है जो उन्नीस सौ सैंतालीस से रहा है। जब से हमारा देश आजाद हुआ अंग्रेजों के चंगुल से, तब से हमारे जो लीडर्स थे और आज के जो लीडर्स हैं जो आज देश को चला रहे हैं, उन सब में एक बात कॉमन थी कि कुछ ना कुछ भारत को आगे बढ़ाने के लिए करना है। अगर उस वक्त आईआईटी की नींव पड़ी, अच्छे केंद्रीय विद्यालयों की नींव पड़ी, नवोदय विद्यालय और ये सारी चीजें, सारी चीजें ऐड ऑन होती गई धीरे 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 धीरे। तो गरीबों को पढ़ाने से लेकर अमीरों को पढ़ाने तक के यहाँ पे उपाय किए गए। यहाँ पे चीजें धीरे धीरे धीरे, जहां पे हमें लगा कि यहाँ पे गड़बड़ है वहां पे हमने सुधारा। जो अगला सियासतदान आया, जो अगली सरकार आई, उसने कुछ ना कुछ उसमें किया। एजुकेशन पे हमने हर बार फोकस किया है, सर्व शिक्षा अभियान हो, चाहे स्पोर्ट्स हो, अब तो स्पोर्ट्स पे काफी फोकस कर रहे हैं हम, क्योंकि हमें दिख रहा है कि अब अब से हम मेहनत करना शुरू करेंगे तो 20 साल, 25 साल, 30 साल बाद आपको रिजल्ट्स आने शुरू होंगे। तो जो चीज आज से 70 साल पहले की गई, आज से 50 साल पहले की गई, आज से 40 साल पहले की गई, कंप्यूटर की बात करूं तो वही नाइन्टीज का दौर था, उस समय बात की गई 30 साल पहले, 35 साल पहले, तो फिर देखिए आज हम कंप्यूटर में और टेक्नोलॉजी में कहाँ हैं। तो वही चीज है, आज की जो सरकार है उसने एजुकेशन पॉलिसी में बदलाव किए, नई नई चीजें लेकर आ रहे हैं, research and R and D centres खोले जा रहे हैं, कॉलेजेस को और इंप्रूव किया जा रहा है, वहां पे सहूलियतों को और बढ़ाया जा रहा है। अ, अभी मैं आपको बता रहा हूं कि अभी कुछ दिनों पहले मैं इलाहाबाद गया था, वहां पे मोतीलाल नेहरू एनआईटी है, वहां पे जाके देखा मैंने, वहां पे एक नया नया हॉस्टल बना है और वो हॉस्टल आपको किसी बढ़िया शानदार अपार्टमेंट की तरह लगेगा। शानदार लिफ्ट हैं, कमरे अच्छे हैं, हवादार है, रोशनी है और बिल्कुल आधुनिक डिजाइन से बना है। आप इस बात को समझिए भाई, हमारा स्टूडेंट जो है वो अच्छी फैसिलिटीज पाएगा तो आगे जाके देश के लिए कुछ नया कर पाएगा और हमारे यहाँ ये फैसिलिटीज दी जा रही हैं। हालांकि अभी भी हमारे यहाँ बहुत ज्यादा सुधार की गुंजाइश है। अभी भी जो गांवों में सरकारी स्कूल है वहां पे उस लिहाज से पढ़ाई नहीं हो रही है, लेकिन वहां भी धीरे धीरे चीजें सुधारी जा रही हैं और पढ़ने वाला पढ़ रहा है। गरीब का बच्चा भी आईएएस बन रहा है, आईपीएस बन रहा है, गरीब का बच्चा भी स्पोर्ट्स में आ रहा है, खेल रहा है, वो दिख, दिख रहा है। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे यहाँ के लीडर्स ना भले आपस में लड़ते रहे, कुछ भी करते रहे, लेकिन देश को लेकर विजन बहुत क्लियर है।
और बाकी जितने भी इस तरह जीडीपी ग्रोथ कर रही है उनकी, आईटी में वो बहुत आगे हैं हमसे, इस वजह से इंडिया ग्रो कर रहा है।
ठीक है, अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम सलाम। फैज़ान।
फैज़ान, क्या करते हैं?
मैं स्टूडेंट हूँ।
स्टूडेंट हैं। मेरा आज का क्वेश्चन, आज का टॉपिक ये है, why India is growing too fast.
India ने आईटी में इतनी तरक्की कर ली है, वहाँ का चपड़ासी भी आप देखें तो इंग्लिश बोलता है, इस वजह से शायद इंडिया ग्रो कर रहा है।
ज़बरदस्त,
और हम अभी तक उसी सोच में है कि पॉलिटिक्स पार्टी में कौन जीतेगा, गद्दार कौन है, सही कौन है, गलत कौन है, हमें ख़ुद का नहीं पता, हम खुद गलत राह पे जा रहे हैं।
ठीक है, बहुत शुक्रिया जी।
हम थैंक यू.
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आपने मुख्तलिफ़ लोगों की, मुख्तलिफ स्टूडेंट्स की आपने राय जानी कि इंडिया इतनी तेज़ी से तरक्की क्यों कर रहा है, और मेरी राय भी आपने जानी। आपको आज की वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। जाने से पहले मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक मज़ीद बेहतर कंटेंट, मज़ीद बेहतर टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।
तो वीडियो दोस्तों जो है वो समाप्त हो गया है और आपने देखा लोगों की राय। मेरी नज़र में अगर ये सवाल अगर मुझसे पूछा जाता कि भाई आपको क्या लगता है कि भारत क्यों इतनी तेजी से तरक्की कर रहा है, तो उसके पीछे एक आध नहीं कई हजार कारण हैं। पहली चीज हमारी लीडरशिप, दूसरी चीज हमारी एजुकेशन, तीसरी चीज हमारे यहाँ पेरेंट्स का बिहेवियर अपने बच्चों को लेके कि पढ़ाना है, लिखाना है, स्पोर्ट्स में भेजना है, जो भी है, और चौथी चीज कि सरकार और आम लोगों के बीच मिलकर काम करने की इच्छा और मिलकर काम करने का ये नतीजा है। आप देखिए, बेसिकली हमारे यहाँ पढ़ने लिखने के बाद लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नौकरी से ही बन जाना है, एक्सप्लोर करना है। मैं भी एक्सप्लोर कर रहा हूं। मेरे पास सामने, मेरे पास अच्छी खासी नौकरी है, मैं ठीक ठाक काम करता हूँ, अच्छी जगह पे काम करता हूँ और ठीक ठाक सैलरी भी है, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे मन में इच्छा थी कि यार ये यूट्यूब पे एक्सप्लोर करूं, एक्सप्लोर करूं। तो एक्सप्लोर करने का ये नतीजा है कि आज मैं आपके सामने हूं। और ये नहीं है कि मैं सिर्फ तब पढ़ाई करता था और आज नहीं करता हूं। आज भी मैं पढ़ता रहता हूं, किताबें हों, आजकल तो पढ़ाई बहुत ईजी हो गई है। आप राह चलते ट्रेन में बैठे हुए हैं और मोबाइल पे आप पढ़ रहे हैं। इस पढ़ने का फायदा यह हुआ है कि मुझे बहुत सारी चीजों की नॉलेज हो गई है और जब आपके पास नॉलेज आ जाती है तो आपके पास कहने को, बताने को बहुत कुछ होता है। आप फिर दुनिया को अपनी अलग नजर से देखते हो। फिर आपको पता चलता है कि अगर सामने वाला बात कर रहा है आपसे तो वो कहाँ गलती कर रहा है या किस ट्रैक पे उसको जाना चाहिए। ये सारी चीजें तब होती है जब आप नॉलेज गेन करते हो। आज भी मैं मैं आप लोगों को पता नहीं, बहुत सारे लोगों को, मेरे दर्शकों को पता है, मुझे एस्ट्रोफिजिक्स में बहुत इंटरेस्ट है, स्पेस साइंस में बहुत इंटरेस्ट है, एन, जो एंशिएंट साइंस है, जो प्राचीन साइंस है, हिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट है। तो इन सारी चीजों को लेकर मैं पढ़ता रहता हूं, पढ़ता रहता हूं कि भाई देखिए, नॉलेज कभी भी कहीं भी काम आ सकती है। कल को हो सकता है कि मैं कहीं जा रहा हूं, किसी ने मेरे से स्पेस के बारे में पूछ दिया तो मैं वहां पे अनजान नहीं हूं, मुझे पता है कि स्पेस में चीजें क्या है या स्पेस में नई टेक्नोलॉजी कहां तक पहुंची है, स्पेस में हमने कहां तक एक्सप्लोर किया है, हम क्या कर रहे हैं। तो आप इस बात को समझिए कि नॉलेज गेन करना बहुत जरूरत है। हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहेंगे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये नहीं कि मेरा सब्जेक्ट जो है, अगर मैं जर्नलिज्म में हूं तो जर्नलिज्म से रिलेटेड चीजें ही मुझे इंटरेस्ट करती है। मुझे, मेरे पास और भी बहुत सारी चीजें हैं। मैं मूवीज देखता हूं, मैं फिल्में देखता हूं, वहां से बहुत सारी चीजें सीखता हूं। मैं माइथोलॉजिकल किताबें भी पढ़ता हूं, मैं ऑटोबायोग्राफीज भी पढ़ता हूं, मैं अलग अलग तरीके की किताबें पढ़ता हूं और उन सबसे जो मुझे ग्रहण कर पाता हूं उतना ग्रहण कर लेता हूं। और ये सब कहीं ना कहीं आपको फायदा पहुंचाता है, क्योंकि नॉलेज है, ज्ञान है। ज्ञान अगर होगा आपके पास तभी आप मतलब चीजों को ढंग से समझ भी पाएंगे और अपने आप को रिप्रेजेंट भी कर पाएंगे। और इसकी कमी पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है। और भारत के आ, आ, इतनी तेजी से प्रोग्रेस करने के पीछे यहाँ का वाकई यहाँ का यूथ जो है वो बहुत जबरदस्त काम कर रहा है। नए नए आइडियाज लेकर आता है, नई चीजें लेकर आता है। एक बार फेल होता है, दोबारा कोशिश करता है, दोबारा फेल होता है, तीसरी बार कोशिश करता है। जब तक कामयाब नहीं हो जाता वो कोशिश करता रहता है। वो चाहे फिल्म इंडस्ट्री हो, चाहे आईटी इंडस्ट्री हो, चाहे स्पेस हो, चाहे किसी चीज में, हर जगह ये युवाओं का बोलबाला है। और क्योंकि युवा जानता है कि मैं करके रहूंगा, अगर मैंने ठान लिया तो मैं करके रहूंगा। मैंने भी ठान लिया कि भाई मुझे यूट्यूब में करना है तो मैं कर किया ना मैंने। तो ये दिखाता है कि आपका माइंडसेट कैसा है, आप किस माइंडसेट के साथ आगे बढ़ रहे हो। और इस माइंडसेट की कमी पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है। तो उम्मीद है कि अपना माइंडसेट बदलेंगे, उस जो रूढ़िवादी कट्टरवादी माइंडसेट है उससे बाहर आएंगे, चीजों को नए तरीके से, नए नजरिए से देखेंगे और तब अपने आप को उस हिसाब से ढालेंगे, अपने आप को बढ़ाएंगे, तभी मुल्क तरक्की कर सकता है। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।